Top four best smartphones under twenty five thousand rupees. तो अगर आप पच्चीस हज़ार रुपीज़ के बजट प्राइस में एक बढ़िया सा 5G smartphone लेने की सोच रहे हैं, जहां पर आपको पावरफुल प्रोसेसर के साथ साथ काफ़ी बढ़िया कैमरे की क्वालिटी देखने को मिल जाए, काफ़ी अट्रैक्टिव डिजाइन देखने को मिल जाए, सो प्रॉपर पूरी इन्फॉर्मेशन के लिए बने रहेगा वीडियो में लास्ट तक। और हाँ, अगर आप इस चैनल पर नए हैं और चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया हुआ है तो कर लीजिए, ताकि आपको फ्यूचर के भी अपडेट्स देखने को मिल जाए। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। सबसे पहले अगर हम बात करें हमारी लिस्ट के फर्स्ट नंबर वाले स्मार्टफोन के बारे में, तो वो हमने रखा है Xiaomi की तरफ से आने वाला Redmi Note 13 Pro 5G smartphone, जो कि एक लेटेस्ट स्मार्टफोन है और ये फोन अभी जनवरी में ही लॉन्च हुआ है। तो आप इस स्मार्टफोन को अभी के टाइम पे कंसीडर कर सकते हैं और यहाँ पर आपको अच्छी खासी कैमरे क्वालिटी देखने को मिल जाती है। सो अगर डिटेल से बात करें हम इस स्मार्टफोन के स्पेसिफिकेशंस के बारे में, तो अगर शुरुआत करें सबसे पहले इसके परफॉर्मेंस सेंट्रिक स्पेसिफिकेशन से, तो यहाँ पर आपको परफॉर्मेंस के लिए Qualcomm Snapdragon seven S Gen two का चिपसेट देखने को मिल जाता है, जो कि टू पॉइंट फोर गीगाहर्ट्ज़ पर clocked powerful octa core five G processor है। एंड यहाँ पर आपको एट जी बी रैम सपोर्ट के साथ one hundred twenty eight G B तक की इनबिल्ट मेमोरी भी देखने को मिल जाती है। इसके अलावा आपको बैटरी के तौर पर भी फिफ्टी वन हंड्रेड एम एच की काफ़ी बड़ी बैटरी देखने को मिल जाती है, जो कि सिक्सटी सेवन वाट फास्ट चार्जिंग को सपोर्ट करती है। सो यहाँ पर आपको बैटरी तो बड़ी मिल ही जाती है, उसके अलावा अच्छी खासी फास्ट चार्जिंग का सपोर्ट भी देखने को मिल जाता है। इसके साथ साथ इसके अलावा अगर बात करें वहीं पे इस स्मार्टफोन के डिस्प्ले स्पेसिफिकेशंस के बारे में, तो यहाँ पर आपको six point six seven inches की एक ओ एल ई डी स्क्रीन देखने को मिल जाती है, जो कि twelve hundred twenty into seventy two hundred twelve pixels की है। और ये जो डिस्प्ले पैनल है वो four hundred forty six P P I pixel density पे वर्क करती है। इसके अलावा आपको डॉल्बी विजन का सपोर्ट देखने को मिल जाता है, कॉर्निंग गोरिल्ला ग्लास विक्टस की प्रोटेक्शन मिल जाती है एंड फॉर स्मूथ एक्सपीरियंस आपको यहाँ पर वन हंड्रेड ट्वेंटी हर्ट्ज का रिफ्रेश रेट सपोर्ट भी देखने को मिल जाता है। सो ओवरऑल डिस्प्ले स्पेसिफिकेशंस मैं कहूँगा इस बजट प्राइस रेंज में सबसे बढ़िया देखने को मिल जाते हैं मेरे हिसाब से, तो आप इस स्मार्टफोन को प्रीफर कर सकते हैं। इसके अलावा अगर बात करें वहीं पे इस स्मार्टफोन के फोटोग्राफी फीचर्स के बारे में, तो यहाँ पर आपको 200 मेगापिक्सल प्राइमरी सेंसर के साथ ट्रिपल लेयर कैमरा सपोर्ट देखने को मिल जाता है विद ओ I S support, जहाँ पर आपको 8 मेगापिक्सल सेकेंडरी कैमरा और प्लस 2 मेगापिक्सल का एक थर्ड आपको यहाँ पे कैमरा देखने को मिलता है। और यहाँ से आप अपनी वीडियोस को फोर की क्वालिटी में थर्टी एफ पी एस पर इजिली रिकॉर्ड भी कर पाएंगे। इसके अलावा आपको 16 मेगापिक्सल का एक फ्रंट कैमरा भी देखने को मिल जाता है, जो कि आईसोसेल एच एफ थ्री का एक काफ़ी बढ़िया सेंसर माना जाता है। इसके बाद अब बढ़ते हैं हमारी लिस्ट के सेकंड नंबर वाले स्मार्टफोन की तरफ, और सेकंड नंबर पे हमने रखा है वन प्लस की तरफ से आने वाला OnePlus Nord C E three five G smartphone, जो कि आपको twenty four twenty five thousand rupees की बजट प्राइस में देखने को मिल जाता है। और आप इस स्मार्टफोन के साथ भी जा सकते हैं अगर आपको वन प्लस का कोई एक बढ़िया सा स्मार्टफोन लेना है, because यहाँ पर भी आपको स्पेसिफिकेशंस काफी कमाल के देखने को मिल जाते हैं। बजट रेंज के अकॉर्डिंग अगर बात करी जाए और ब्रांडिंग भी आपको वन प्लस की देखने को मिल जाती है। तो अगर डिटेल से बात करें हम इस स्मार्टफोन के स्पेसिफिकेशंस के बारे में, तो यहाँ पर आपको परफॉर्मेंस के लिए Qualcomm Snapdragon seven eighty टू जी का चिपसेट देखने को मिल जाता है और ये भी 2.7 गीगाहर्ट्ज़ पे क्लॉक्ड एक ऑक्टो कोर 5G processor है, जहां पर आपको एट जी बी रैम सपोर्ट के साथ वन ट्वेंटी एट जी बी की इनबिल्ट मेमोरी देखने को मिल जाती है। इसके अलावा आपको फाइव थाउजेंड एम एच की काफ़ी बड़ी बैटरी के साथ एटी वाट का super VOOC fast charging support भी देखने को मिल जाता है। एंड वहीं आपको डिस्प्ले के तौर पर भी सिक्स पॉइंट सेवन इंचेस की एक एमोलेड स्क्रीन देखने को मिल जाती है, जो कि mainly ten eighty into twenty four hundred pixels पे वर्क करती है। एंड यहाँ पर आपको three hundred ninety four P P I pixel density का भी सपोर्ट देखने को मिल जाता है। H D R ten plus support के साथ वन ट्वेंटी एच का रिफ्रेश रेट सपोर्ट भी आपको यहाँ पर देखने को मिल जाएगा। तो यहाँ पर जब भी आप इस स्मार्टफोन को यूज़ करोगे तब काफ़ी स्मूथ एक्सपीरियंस आपको मिलेगा। एंड इसके बाद एट the end अगर वहीं पे बात कर लें इस स्मार्टफोन के फोटोग्राफी फीचर्स के बारे में, तो यहाँ पर आपको fifty plus eight plus two mega pixel का ट्रिपल रियर कैमरा सपोर्ट देखने को मिल जाता है विद ओ I S support. और आप यहाँ से भी मैक्सिमम टेन एटी पी में अपनी वीडियोस को फुल एच डी में रिकॉर्ड कर सकते हैं। एंड वहीं आपको सामने की तरफ सोनी I am x eight hundred ninety का एक सिक्सटीन मेगा पिक्सल का सेंसर देखने को मिल जाता है। इसके बाद अब बढ़ते हैं हमारी लिस्ट के थर्ड नंबर वाले स्मार्टफोन की तरफ, और थर्ड नंबर पे हमने रखा है रियलमी की तरफ से आने वाला Realme 11 Pro 5G smartphone, जो कि आपको ट्वेंटी फोर थाउजेंड रुपीज़ की प्राइस में देखने को मिल जाएगा। और यहाँ पर भी आपको कैमरे क्वालिटी काफ़ी ज़बरदस्त देखने को मिल जाती है। इसके अलावा आपको काफ़ी स्मूथ एक्सपीरियंस के लिए वन ट्वेंटी हर्ट्ज तक का रिफ्रेश रेट सपोर्ट देखने को मिल जाएगा। एक कर्व डिस्प्ले डिजाइन देखने को मिल जाएगी। सो देखने में भी आपका यहाँ पर प्रीमियम लगेगा ये स्मार्टफोन। सो अगर आपको कर्व डिस्प्ले डिजाइन वाला स्मार्टफोन लेना है तो आप इस स्मार्टफोन के साथ जा सकते हैं। अगर डिटेल से बात करें हम इस स्मार्टफोन के स्पेसिफिकेशंस के बारे में, तो यहाँ पर भी आपको परफॉर्मेंस के लिए मीडियाटेक डायमेंसिटी 7050 का एक टू पॉइंट सिक्स गीगाहर्ट्ज पे क्लॉक्ड ऑक्टा कोर 5G processor मिल जाता है, जहां पर आपको एट जी बी रैम सपोर्ट के साथ one hundred twenty eight G B की इनबिल्ट मेमोरी मिल जाती है। इसके अलावा वहीं पर आपको बैटरी के तौर पर फाइव थाउजेंड एम एच की बड़ी बैटरी के साथ सिक्सटी सेवन वाट का डार्ट चार्जिंग सपोर्ट मिल जाता है। एंड वहीं डिस्प्ले के तौर पर आपको सिक्स पॉइंट सेवन इंचेस की एक एमोलेड स्क्रीन देखने को मिल जाती है, जो कि ten eighty into twenty four hundred twelve pixels की है। और ये जो डिस्प्ले पैनल है वो three hundred ninety four P P I pixel density पे वर्क करती है। यहाँ पर आपको वन ट्वेंटी एच का रिफ्रेश रेट सपोर्ट भी मिल जाता है। एंड एट the end वहीं पर आपको फोटोग्राफी के तौर पर यहाँ पर डुअल लेयर कैमरा सपोर्ट देखने को मिलता है, जिसमें हंड्रेड मेगापिक्सल का primary sensor plus two megapixel का एक सेकेंडरी कैमरा आपको मिल जाता है। और आप यहाँ से फोर के क्वालिटी में अपनी वीडियोस को थर्टी एफ पी एस पर अल्ट्रा एच डी में रिकॉर्ड भी कर पाएंगे। और वहीं सामने की तरफ भी आपको सिक्सटीन मेगापिक्सल का एक सेंसर देखने को मिल जाता है। तो इसके बाद अब बात कर लेते हैं हमारी लिस्ट के फोर्थ नंबर वाले स्मार्टफोन के बारे में, जो कि हमने रखा है वीवो की तरफ से आने वाला Vivo T two Pro five G smartphone. और ये स्मार्टफोन भी आपको ट्वेंटी फोर थाउजेंड रुपीज़ की प्राइसिंग में देखने को मिल जाएगा। तो जिनको भी वीवो का एक बढ़िया सा स्मार्टफोन बाय करना है वो लोग इस स्मार्टफोन की तरफ जा सकते हैं। यहाँ पर आपको काफ़ी बढ़िया कैमरे क्वालिटी के साथ साथ काफ़ी अच्छा प्रोसेसर देखने को मिल जाता है। तो अगर डिटेल से बात करें हम इस स्मार्टफोन के स्पेसिफिकेशंस के बारे में, तो यहाँ पर आपको परफॉर्मेंस के लिए क्वालकॉम स्नैपड्रैगन सिक्स 5 का 2.2 गीगाहर्ट्ज़ पर क्लॉक ऑक्टा कोर 5G processor मिल जाता है। यहाँ पर आपको सिक्स जीबी तक की RAM support and one hundred twenty eight GB की इनबिल्ट मेमोरी भी मिल जाती है। इसके अलावा वहीं पर आपको बैटरी के तौर पर भी फोर्टी फाइव हंड्रेड एम एच की बड़ी बैटरी के साथ 44 वाट का super fast flash charging support भी देखने को मिल जाता है। इसके अलावा वहीं पर अगर बात करें इस स्मार्टफोन के डिस्प्ले स्पेसिफिकेशंस के बारे में, तो यहाँ पर आपको डिस्प्ले के तौर पर 6.38 इंचेस की एक एमोलेड स्क्रीन देखने को मिलती है, जो कि ten eighteen to twenty four hundred pixels की है और ये जो डिस्प्ले पैनल है वो 413 PPI pixel density पर वर्क करती है। इसके अलावा यहाँ पर आपको अप टू थर्टीन हंड्रेड निट्स तक की पीक ब्राइटनेस मिल जाती है, नाइन्टी एच का रिफ्रेश रेट सपोर्ट मिल जाता है। एंड वही एट the end अगर बात करें फोटोग्राफी फीचर्स के बारे में, तो यहाँ पर आपको sixty four plus two mega pixel का डुअल रियर कैमरा सपोर्ट देखने को मिलता है विद ओ I S support और आप यहाँ से मैक्सिमम टेन एटी पी में अपनी वीडियोस को थर्टी एफ पी एस पर फुल एच डी में इजीली रिकॉर्ड कर सकते हैं। एंड इसके अलावा आपको सामने की तरफ भी सिक्सटीन मेगापिक्सल का एक काफी बढ़िया सेंसर देखने को मिल जाता है। सो ये रहे टॉप फोर बेस्ट स्मार्टफोन्स जो कि आपको ट्वेंटी फाइव थाउजेंड रुपीज़ की बजट प्राइस में देखने को मिल जाते हैं। सो आप अपने चॉइस या फिर अपने नीड यूजर्स के बेसिस पर किसी भी स्मार्टफोन की तरफ जा सकते हैं। So at the end of this video I hope कि आपको इस वीडियो से काफ़ी कुछ सीखने को मिला होगा और ये वीडियो आपके लिए काफ़ी ज़्यादा इन्फॉर्मेटिव रही होगी। सो अगर आपको इस वीडियो से कुछ भी सीखने को मिला हो तो इस वीडियो को सिंपली कर दीजिएगा लाइक और चैनल कर दीजिए सब्सक्राइब। तो इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं अगले नए इंटरेस्टिंग वीडियो में, तो तब तक के लिए राधे राधे।